अलो फ्रेंड, आज हम आपको बताएंगे कि Samsung phone के अंदर contact number को कैसे डिलीट करें और डिलीट हो गए number को कैसे वापस निकालें तो आप इस वीडियो को पूरा-पूरा देखें ताकि आपको भी पता तले कि contact number अगर आपको गलती से भी डिलीट हो गए हैं तो उसको आप वापस कैसे निकालेंगे तो फिर चलिए फ्रेंड जल्दी से हम वीडियो मॉबाइल की मैन स्किन पर चलते हैं और आपको दिखाते हैं फ्रेंड फिलाला हमारे पास अभी सैमसंग का मोडल है सैमसंग एबारा सेटिंग में चलकर हम देखते हैं कौन से मोडल है तो Samsung एक बार हम आपको दिखा देते हैं एक बार ताकि ये confirm होज़े Samsung एक बार गलेक्सि हैं इसके अंदर contact number की लिस्ट में हम जाते हैं सबसे पहले तो Calling जैले वाल सिस्टम उसमें आप context बाली लिस्ट में जाते हैं उन दिलीट हो जाएगा फ्रेंड यह फिलाल एक नमबर डिलीट हुआ है जैसे कि आप निचे दबाएंगे तो एक नमबर डिलीट होगा एक साथ में डेर सारे नमबर को डिलीट करने के लिए आपको उपर की और ओल सेलेक्ट को अप्सन दे रहे हैं उसे आप सेलेक्ट करेंगे तो सारे उप्सन एक साथ डिलीट हो जाएंगे यह देखिए फ्रेंड सारे कॉंटेक्ट नमबर एक साथ डिलीट हो चुके हैं एक नमबर पर आप प्रेस करके रखेंगे तो नीचे एक option आजाएगा डिलीट का और यह आप एक साथ all select करके डिलीट कर सकते हैं अभी हम जाते हैं contact number वाला एप जो आता उसमें भी देखते हैं कोई भी number हमारे पास नहीं बज़ता है तो यह friend contact number डिलीट हो चके हैं डिलीट होए नमबर को आपस निकालने के लिए तीन वाले पॉइंट जो देर के उपर की और उससे हम क्लिक करते हैं और यह देखिए आप सबसे नीचे वाला option होता है उससे आप क्लिक करना है और सारे contact यहां पर दिखा रहे हैं जिए श्टोर वाला option आपको क्लिक करना फर्स्ट नमर उप्सन वहां पर आपको एक बार आपकर आप वाल स्लेट करके जिए इस्टोर के करते हैं सबसे नीचे वाला एक option मिलता है रिए स्टोर का उससे आप एक वार दबाते हैं तो यह सारे के सारे number आपके डिलीट यह हो ह वापस आजाते हैं निए इस्टोर वाले ओप्शन को किलिक करना है सारे नंपर कॉंटरेक्ट नंबर डिलीट हूँ वो बापस आ जाते हैं फ्रेंट सेंसेंक का मॉडल है यह बारा उसमें आप इस परकार से नमबर को डिलीट हो गए हैं गलती से भी तो आप उसे वापस इस प्रकार से निकाल सकते हैं प्रेंड हमारा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक और सेर करिए क्योंकि इस जैनल पर आपको मुबल से समझे हर प्रकार की जानकारी मिलती रहेगी ठेंक्यू धन्यवाद